हेलो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं दृश्य प्रकाश तरंगें। दृश्य प्रकाश तरंगें विजुअल वेव्स क्या होते हैं, ध्यान से समझिएगा। दृश्य प्रकाश तरंगें यह वैद्युत चुंबकीय तरंगों का सर्वाधिक सुपरिचित रूप है। दृश्य प्रकाश तरंगें जो हैं वे वैद्युत चुंबकीय तरंगों का सर्वाधिक सुपरिचित रूप हैं। यह उस स्पेक्ट्रम का भाग है जिसके लिए मानवीय नेत्र संवेदनशील होते हैं। प्रकाश दृश्य तरंगे जो होती हैं वे उस स्पेक्ट्रम का भाग है जिसके लिए मानव का नेत्र संवेदनशील होता है, मानव का नेत्र देखता है। दृश्य प्रकाश तरंगें जिनकी आवृत्ति परास लगभग चार गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज से सात गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज या तरंग दैर्ध्य प्रकाश 700 से 400 नैनोमीटर होता है। ठीक है, तो दृश्य प्रकाश तरंग की जो आवृत्ति परास होती है वह चार गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज से सात गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज होती है और तरंग दैर्ध्य अगर कहा जाए तो तरंग दैर्ध्य का परास लगभग 700 से 400 नैनोमीटर के बीच होता है। हमारे चारों ओर की वस्तुओं से उत्सर्जित या परावर्तित होने वाला दृश्य प्रकाश जगत के विषय में सभी सूचनाएं हमें उपलब्ध कराता है। ठीक है, हमारे चारों ओर की वस्तुओं से उत्सर्जित या परावर्तित होने वाला दृश्य प्रकाश जगत के विषय में सभी सूचना हमें उपलब्ध कराता है। हमारे नेत्र तरंग दैर्ध्यों के इस परास के लिए संवेदनशील होते हैं। हमारा नेत्र जो है वह 700 से लेकर 400 नैनोमीटर में वर्क करता है। हमारा नेत्र तरंग दैर्ध्य के इस परास के लिए संवेदनशील है। विभिन्न जंतु तरंग दैर्ध्य के विभिन्न परास के लिए संवेदनशील होते हैं, जैसे सर्प और रक्त तरंगों को संसूचित कर सकते हैं। सर्प जो है वह इंफ्रारेड वेव को महसूस कर सकते हैं। कई कीटों का दृश्य परास पराबैंगनी तरंगों तक पहुंचता है। ठीक है, कई कीट हैं जिनका दृश्य प्रकाश जो है वह पराबैंगनी तरंगों तक पहुंचता है। तो यह वैद्युत चुंबकीय तरंगों का सर्वाधिक सुपरिचित रूप है। यह उस स्पेक्ट्रम का भाग है जिसके लिए मानवीय नेत्र संवेदनशील होते हैं। इसका आवृत्ति परास लगभग चार गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज से सात गुणे दस पे चौदह हर्ट्ज या तरंग दैर्ध्य परास लगभग 700 से लेकर 400 नैनोमीटर होता है। हमारे चारों ओर की वस्तुओं से उत्सर्जित या फिर परावर्तित होने वाला दृश्य प्रकाश जगत के विषय में सभी सूचनाएँ हमें उपलब्ध कराता है। हमारे नेत्र तरंग दैर्घ्य के इस परास के लिए ही संवेदनशील होते हैं। विभिन्न जंतु जो हैं तरंग दैर्घ्य के अलग अलग परास के लिए संवेदनशील हैं। जैसे सर्प जो है वह अवरक्त तरंगों को संसूचित कर सकते हैं। कई कीट जो हैं वह दृश्य प्रकाश के पराबैंगनी तरंगों तक पहुंचता है। ठीक है, ध्यान से देखें, दृश्य प्रकाश 400 से लेकर 700 नैनोमीटर तक फैला रहता है। दृश्य प्रकाश 400 नैनोमीटर से लेकर 700 नैनोमीटर तक दृश्य प्रकाश का रेंज होता है। तरंगदैर्घ्य में आप देख रहे हैं साढ़े चार सौ से 400 के बीच में बैगनी कलर आता है। साढ़े चार सौ से 400 नैनोमीटर के बीच में बैगनी कलर, ठीक है, आप देख रहे हैं साढ़े चार सौ से और 500 से थोड़ा ऊपर जो है नीला कलर आता है। 500 नैनोमीटर साढ़े पाँच सौ के बीच में हरा कलर आता है। साढ़े पाँच सौ से 600 के बीच में पीला कलर आता है। 600 से, ठीक है, 625 के बीच में नारंगी आता है और 675 से 700 के बीच में लाल रंग आता है। तो यह आपका दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्घ्य है, ठीक है, जो हमारी मानव नेत्र जो है संवेदनशील होती हैं। Thank you.